एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, आबाद होंगे, और हम भी ठीक हैं। तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपने सूट जो कि मैं सिलवाने के लिए निकाले हैं मैंने अभी, और कुछ इसमें सिले हुए हैं, कुछ नहीं सिले हुए हैं। ये वो सूट है जो मेरे भाई की शादी में मुझे मिले थे, मेरी अम्मी ने मुझे बनाकर दिए थे, और जो हमारी भाभी के घर से आए थे वो हैं। तो चलिए देर न करते हुए आपको सूट दिखाना शुरू करती हूँ, और साथ साथ मैं आपको बताती चलूँगी कि कौन सा कहाँ से आया है। तो ये वो है पहला सूट जो हमारी भाभी के घर से मुझे मिला था, यानी जब मेरे भैया की मंगनी हुई थी तो ये मेरी भाभी के घर से मुझे मिला था। हमारे सब बहनों के यही ऐसे ही थे सूट थे, माशाल्लाह अच्छे सूट थे, और कलर अलग-अलग थे, डिज़ाइन एक ही थे। तो ये वो सूट है, ये भैया की मंगनी में मिला था भाभी के घर से, यानी उनकी अम्मी के।
देखिए घर से।
माशाल्लाह इस पर कटदाने की कढ़ाई हुई है और इस पर ज़रखन का काम हुआ हुआ है, और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जो है ये सूट लग रहा है। और ये है इसका दुपट्टा। तो चलिए आपको दूसरा सूट दिखाती हूँ। ये दूसरा सूट आ गया। तो ये मैंने ही बनाया था, इसको मैंने शादी से पहले ही बना लिया था क्योंकि हमें पता नहीं था, मतलब अबूज़र के अब्बू की बीमारी के बारे में कि इतनी बड़ी उनको बीमारी है। तो बस ये पहले ही मैंने बना लिया था। पहन भी नहीं पाई थी मैं इसको शादी में, क्योंकि मैं शादी में थी नहीं, मैं एक दिन पहले ही आई थी। मैं दिल्ली थी, मतलब जब इनके अब्बू का ऑपरेशन हुआ था तो मैं उनके साथ ही थी हॉस्पिटल में। और वो कुर्ती मैंने आपको दिखाई है, ये इसका गरारा है और ये है इसका दुपट्टा। मतलब शादी की हमने कुछ तैयारी कर ली थी, पूरी नहीं हुई थी लेकिन कुछ तैयारी हमारी हो गई थी। और बच्चों के भी मैंने कुछ कपड़े बना लिए थे। और मैं बताऊं आपको कि जिस दिन अबूज़र के अब्बू का मतलब पता तो चला था हमें कि इतनी मतलब उनको बीमारी है, तो वो कपड़े लेने के लिए ही गए थे। तो उन्होंने वहीं पर अपना अल्ट्रासाउंड करा लिया था, तो तब हमें पता चला था।
ये है तीसरा सूट, ये वो है जो मतलब हमारी भाभी ने हमें दिया था अपनी तरफ़ से, अपनी बरियों में से मतलब सब बहनों को हमें दिया था भाभी ने हमें। तो ये वो सूट है और ये भी मैंने नहीं सिलवाया था। ये असल में मेरी अम्मी के घर पे ही रखे थे जब से, तो अब मैं गई थी तो अम्मी ने मुझे दे दिए थे कि लो तुम ले जाओ, सिलवा लेना ये। तो मैं लेकर आ गई थी। तो बस अब मैंने इनको निकाल कर देखा है। तो ये इसकी कुर्ती है और माशाल्लाह ये भी बहुत खूबसूरत सूट है और ये है दुपट्टा और ये है बॉटम और इनर दोनों का मतलब कपड़ा एक साथ ही है ये, क्योंकि इसमें इनर लगेगा ये।
है तीसरा सूट। तो ये तीसरा सूट वो है जो मतलब हमारे भैया की शादी में मेरी भाभी के घर से आया था, यानी उनकी अम्मी ने हमें दहेज में जो दिए थे, जो नंदों को देते हैं ना, वो दिए थे। और माशाल्लाह ये अबूज़र के अब्बू को सबसे प्यारा सूट लगा, क्योंकि इसका कलर माशाल्लाह इतना अच्छा था और इसका जो वर्क था वो भी इतना प्यारा था माशाल्लाह, बहुत ही ज़्यादा। और ये मैंने सिलवाया नहीं था, तो ये वो है। और ये है इसका दुपट्टा, ये इसका दुपट्टा है, दुपट्टा भी इसका डिज़ाइनर है माशाल्लाह से। और ये मैंने कपड़े सिलवाने के लिए निकाले थे क्योंकि हमें कहीं जाना है दिवाली की छुट्टी में, बच्चों की छुट्टी बोलेंगी, तो इंशाल्लाह हमने इस बार कहीं का प्लान किया है जाने का। तो ये है बॉटम और इनर का कपड़ा जो मैंने अभी दिखाया है आपको। ये है चौथा सूट, ये भी मैंने ही बनाया था, ये अपने पास से बनाया था मैंने। और अबूज़र के अब्बू को ब्लैक कलर पसंद है, इसलिए मैंने ब्लैक कलर का लिया था ये सोचकर। और ये ब्लैक मेरी कुर्ती है और ये गरारा है पिंक इसके साथ। और ये भी माशाल्लाह बहुत प्यारा सूट है। और ये है इसका दुपट्टा। ये हो गया हमारा चौथा सूट। ये है पांचवा सूट। ये पांचवा सूट वो है जो मेरी अम्मी ने मतलब बनाकर रखा था मेरे लिए, सिलवाया था जो मैं दिल्ली थी जब हॉस्पिटल में, तो मेरी अम्मी ने लेकर इसको सिलवा के रख लिया था कि जब मैं मतलब घर आऊँगी तो मैं पहन सकूँ शादी में। लेकिन बस पता नहीं किस्मत में नहीं था, अल्लाह ने कुछ ऐसे ही लिखा था।
तो बस ये है, ये इसके ऊपर स्कर्ट है और ये इसकी कुर्ती थी और ये इसका दुपट्टा है। ये वो सूट है और माशाल्लाह ये भी बहुत प्यारा सूट है। एक बार मैंने इसको यहीं पर पहना है और ये इसकी स्लीव्स है, देखिए माशाल्लाह। तो मैंने ये सिलवाने के लिए निकाले थे, मैंने सोचा आपको दिखाऊं, तो आप बताना कि मैं इनमें से कौन से सिलवाऊं। दो तीन तो वैसे इसमें सिले हुए हैं और दो तीन जो हैं वो नहीं सिले हुए हैं, तो आप बताना मुझे कि इनमें से मैं कौन सा सिलवाऊं। और एक है ये सूट, ये भी मेरी भाभी ने दिया था मुझे। ये पिंक कलर का है और इसका ये दुपट्टा है और ये जो साइड में थी इसकी कुर्ती थी, ये भी सिला हुआ है, गरारे का सूट है। तो एक रस्म होती, वो होती बक्सा खुलाई, शायद आपके यहाँ किसी के यहाँ होती होगी, तो उसमें दिया था भाभी ने हमें, मतलब उसमें नंदों को दिया जाता, भाभी ही देती, उनकी पसंद से ही देती, नंदों की पसंद से। तो बस मैंने ये लिया था, ये सिला हुआ था, गरारे का सूट था ये, तो ये वो है। और आपको हमारे सूट कैसे लगे बताना, और अच्छे लगे हो तो लाइक करना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, और मुझे ज़रूर बताना कि मैं कौन से कपड़े सिलवाऊँ, क्योंकि दिवाली के अब ज़्यादा टाइम नहीं रहा है, मेरे ख़्याल से चौबीस तारीख की दिवाली है, तो इंशाल्लाह हम तेईस या चौबीस में निकल जाएंगे। और कहाँ जा रहे हैं वो आपको अगली वीडियो में आपको पता चलेगा। तो बस ये थे आज के हमारे सूट, और उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। और मेरे ना ये घर पे रखे हुए थे तो मैं ले आई थी। तो चलिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मैं भी अपने सूट रख लेती हूँ। अल्लाह हाफिज़।